आज की इस video में हम जानने वाले हैं घर बैठे ही एसबीआई में अगर आपका खाता है तो घर बैठे ही आप ऑनलाइन एफडी किस तरीके से कर सकते हैं। इसी के साथ में अगर आप ऑफलाइन करना चाहते हैं यानी कि खुद बैंक जाकर करना चाहते हैं तब आपको यहाँ पर क्या बेनिफिट होगा, और ऑफलाइन करना चाहते हैं तब आपको यहाँ पर क्या बेनिफिट होगा। दोनों का प्रोसेस है वो एक ही होता है, पर यह है अगर आप बैंक जाके कराते हैं तो वहाँ पर आपको एक सर्टिफिकेट मिल जाता है और वही सर्टिफिकेट आप चाहें अपने मोबाइल से ही यहाँ पर एफडी कर सकते हैं अपने बैंक खाते में, और इसी के साथ में आप उस सर्टिफिकेट को भी निकाल सकते हैं। तो किस तरीके से निकाल पाएंगे, किस तरीके से एफडी कर पाएंगे, चलिए जान लेते हैं। तो मैं हूं प्रेम शंकर और आप देख रहे हैं SUNIL2024 चैनल। चैनल पर नया है चैनल को सब्सक्राइब कर दें और आपने अभी तक वीडियोस को लाइक नहीं किया तो वीडियोस को प्लीज़ लाइक कर दें। सबसे उसके बाद में आपको एसबीआई योनो एप्लीकेशन को अपने फ़ोन के अंदर ओपन कर लेना है और आपके सामने ये ओपन हो जाएगी। उसके बाद में आपको यहाँ पर अपना एम पिन एंटर कर देना है और लॉगिन कर लेना है। तो चलिए मैं अपना यहाँ पर एम पिन डाल देता हूँ, लॉगिन कर लेता हूँ। अपना एम पिन एंटर कर दिया है और जो हमारी आईडी है एसबीआई योनो एप्लीकेशन वो यहाँ पर ओपन हो रही है। अब आप यहाँ पर फिक्स डिपॉजिट करना चाहते हैं तो फिक्स डिपॉजिट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। उसके बाद में आपको यहाँ पर मिल जाएगा फिक्स डिपॉजिट का ऑप्शन दूसरा वाला, ठीक है, इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको मिलेगा ओपन फिक्स डिपॉजिट, ठीक है, इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। आपका अकाउंट होगा, अगर कोई अदर अकाउंट है तो इस आइकन पर सिंपली क्लिक करके अकाउंट को चेंज करके और आप यहाँ पर अकाउंट सिलेक्ट कर सकते हैं। पर मेरा एक ही अकाउंट है तो मैं इसे ऐसे ही रहने देता हूँ। अब आपको यहाँ पर कितने की एफडी करना है वो आप यहाँ पर अमाउंट डालेंगे। जैसे कि मैं यहाँ पर कर देता हूँ एक लाख दस हज़ार, ठीक है, तो मैं यहाँ पर कर देता हूँ। तो मैंने यहाँ पर कर दिया है एक लाख दस हज़ार। उसके बाद में अगर आप इस आइकन पर सिंपली टिक कर देते हैं तो जो आपका पैसा है वो यहाँ पर यानी कि जो टैक्स है उसमें आपको छूट मिल जाएगी, पर वो पाँच साल के लिए बाउंड हो जाएगा आपका रुपए। इसका मतलब है कि आप पाँच साल से पहले पैसा नहीं निकाल सकते हैं। उसके बाद में आपको नेक्स्ट पर सिंपली क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में आपके सामने कुछ इस तरीके से आ जाएगा। आप यहाँ पर ईयर मंथ डे सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है, यानी कि आप कितने समय के लिए यहाँ पर करना चाहते हैं। तो आपको यहाँ पर मिल गया है व्यू इंटरेस्ट रेट। अगर आप यहाँ पर देखना चाहते हैं व्यू इंटरेस्ट रेट तो आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि अगर आप सात दिन से पैंतालीस दिन की करते हैं तो आपको तीन पॉइंट फाइव यानी कि साढ़े तीन रुपये यानी साढ़े तीन प्रतिशत का आपको यहाँ पर इंटरेस्ट रेट मिलने वाला है। इसी के साथ में आपको लिस्ट बाय लिस्ट दी गई है, आप जितने समय के लिए करना चाहें कर सकते हैं। इसी के साथ में नीचे आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है चार सौ डे, ठीक है, अगर आप चार सौ दिन के लिए करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। इसमें आपको सात पॉइंट यानी कि दस प्रतिशत का आपको यहाँ पर इंटरेस्ट रेट मिलने वाला है।
इसका मतलब है सीधे सीधे कि अगर आप यहाँ पर जैसे कि देख पा रहे हैं कि यहाँ पर अगर आपको यहाँ पर मिल गया है सात पॉइंट दस, तो इसका मतलब है आपको एक लाख पर आपको यहाँ पर इकहत्तर सौ रुपये मिलेंगे, ठीक है। इसी के साथ में अगर आप यहाँ पर देख पा रहे हैं अलग-अलग आप यहाँ पर दो सौ, दो सौ ग्यारह दिन के लिए करते हैं तो आपको यहाँ पर छः प्रतिशत का इंटरेस्ट रेट मिल गया है। इसका मतलब है कि आपको यहाँ पर एक लाख रुपए में, एक लाख में और आपको एक साल में छः हज़ार रुपये मिलेंगे, ठीक है। तो आप यहाँ पर कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर सिलेक्ट कर लेता हूँ अभी ये 400 डे वाली, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर ये सिलेक्ट कर लिया है। इसी के साथ में मेरे 400 डे यहाँ पर सिलेक्ट हो चुके हैं और आप यहाँ पर देख सकते हैं मैच्योरिटी डेट, यानी कि ये एफडी कब कंप्लीट होगी वो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं और आपको कितना इंटरेस्ट रेट मिलेगा वो भी आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। तो चलिए मैं यहाँ पर नेक्स्ट पर सिंपली क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद में आ जाता है जैसे कि मंथली, क्वार्टरली, हाफयरली या फिर मैच्योरिटी, ठीक है। इसका मतलब है कि आप जो इंटरेस्ट रेट बनेगा, जो भी आपका ब्याज बनेगा वो मंथली में लेना चाहते हैं, क्वार्टरली में लेना चाहते हैं या फिर छः मंथ में, या फिर जब आपकी साल पूरी हो तभी आप इसे लेना चाहते हैं, तो आप इसे अपने हिसाब से यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि अगर आप मंथली के हिसाब से सिलेक्ट करेंगे तो आपको छः सौ सैंतालीस रुपये आपके मंथली आपके अकाउंट में क्रेडिट कर दिए जाएंगे। और आप चाहते हैं कि नहीं मैच्योरिटी पे ही चाहिए तो आप यहाँ पर मैच्योरिटी भी सिलेक्ट कर सकते हैं। इससे यह है कि आपको पहले ही पता चल जाएगा कि आपको यहाँ पर टोटल अमाउंट कितनी मिलेगी। तो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं मुझे यहाँ पर आठ हज़ार आठ सौ एक रुपये यहाँ पर मिलेगी मैच्योरिटी पर, ठीक है। इसी के साथ में अब यहाँ पर मेरे एक लाख दस हज़ार रुपये और इसी के साथ में यहाँ पर आठ हज़ार आठ सौ एक रुपये ये मुझे मैच्योरिटी पर ही मिल जाएंगे। चार सौ दिन है वो यहाँ पर मेरे कंप्लीट हो जाएंगे, तभी मुझे यहाँ पर एक लाख और इसी के साथ में आठ हज़ार आठ सौ एक रुपये मिल जाएगा। अगर आप सहमत हैं तो आप नेक्स्ट पर सिंपली क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में आपकी जो यहाँ पर आ जाता है auto renew, credit to account या फिर रिन्यू, और जो इंटरेस्ट रेट है वो आपके अकाउंट में आ जाए, ठीक है। तो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। इससे यह है अगर आप कहीं अंत हैं और आपकी जो एफडी का समय है वो कंप्लीट हो जाता है और यहाँ पर आप करना चाहते हैं तो इससे यह है कि वो ऑटो रिन्यू हो जाएगी जब तक आप नहीं तोड़ेंगे। और आप चाहते हैं कि नहीं, जैसे ही एफडी का समय कंप्लीट हो जाए और क्रेडिट टू अकाउंट, तो आप इसे सिलेक्ट कर सकते हैं। इससे यह है जैसे ही एफडी का समय कंप्लीट हो जाएगा तो वो पैसा है वो आपके अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाएगा, ठीक है। तो मैंने इसे दूसरा ऑप्शन सेलेक्ट कर लिया है, आप भी इसी को ही कर लीजिएगा या फिर आप अपनी इच्छा अनुसार कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट पर आप सिंपली क्लिक करेंगे।
आपको यहाँ पर सारी डिटेल्स देखने को मिल जाएगी, किस नेम पर एफडी है, इसी के साथ में जो अमाउंट है वो कितना है, यहाँ पर आपको किस अकाउंट से जो अमाउंट है वो डिविडेड होगा, इसी के साथ में मैच्योरिटी अमाउंट आप वो यानी कि डेट देख सकते हैं, मैच्योरिटी अमाउंट दे, अमाउंट देख सकते हैं कि आपको टोटल अमाउंट कितनी मिलेगी, ठीक है, यानी कि एक लाख अठारह हज़ार आठ सौ एक रुपये मिलेगा। इसी के साथ में यहाँ पर इंटरेस्ट रेट देख सकते हैं सात पॉइंट दस है, इंटरेस्ट रेट पे आउट देख सकते हैं, मैच्योरिटी पर है। इसी के साथ में सब कुछ ठीक है तो आप यहाँ पर टिक कर देंगे। टिक करने के बाद में कंफर्म पर आप सिंपली क्लिक कर देंगे। तो चलिए मैं यहाँ पर कंफर्म पर सिंपली क्लिक कर देता हूँ। इतना करने के बाद आपके सामने आ जाएगा कंग्रेचुलेशंस। तो कहने का मतलब है जो आपकी एफडी है वो यहाँ पर सक्सेसफुल हो चुकी है। यहाँ पर आपका एफडी का नंबर भी आ चुका है। आप इसे डाउनलोड करना चाहें तो डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पर डाउनलोड पे सिंपली क्लिक करता हूँ और ये आपकी फाइल में यानी कि आपकी जो स्टोरेज है उसमें पीडीएफ फाइल में ये एफडी डाउनलोड हो चुकी है। तो इसे आप यहाँ पर डाउनलोड करा के प्रिंट भी करा के रख सकते हैं या फिर आप अपने पास इस पीडीएफ फाइल को भी सेव करके रख सकते हैं। इससे यह है अगर कभी भी कोई भी दिक्कत आती है तो आप इसे बैंक जाकर दिखाकर और अपनी अमाउंट प्राप्त कर सकते हैं। हालांकि इसकी कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है, अगर आप बैंक से यही काम कराते तो यह है कि आपको बैंक वाले इसी को ही प्रिंट करके दे देते। अगर आप इसे डाउनलोड भी करना चाहते हैं तो बहुत ही इजीली तरीके से डाउनलोड कर सकते हैं। इसके लिए आपको करना क्या है, आपको फिक्स डिपॉजिट वाले ऑप्शन पर सिंपली क्लिक करना है, एफडी पर जाना है। तो चलिए मैं इस पर सिंपली क्लिक करता हूं, डाउनलोड भी करके आपको दिखा देता हूं। जैसे कि आप यहां पर देख पा रहे हैं जो हमने एफडी की थी वो अभी ये है। तो चलिए हम इस पर सिंपली क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पर ऊपर में देखने को मिल जाएगा ये डाउनलोडिंग का आइकन, इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में आपके सामने कुछ इस तरीके से आएगा। पीडीएफ फाइल आपके फ़ोन में डाउनलोड हो चुकी है। यहाँ पर आपको पासवर्ड बन जाता है, ठीक है। तो वो पासवर्ड आपको किस तरीके से डालना है आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है योर डेट ऑफ बर्थ। तो कहने का मतलब है आपको लास्ट के चार अंक डालना है, जैसे कि उन्नीस सौ इक्यानवे है और आपको यहाँ पर मिल रहा है योर रजिस्ट्रेशन मोबाइल नंबर, ठीक है। तो उसके भी आपको यहाँ पर चार अंक पीछे के डालना है। इसी के साथ में जो पासवर्ड बनेगा वो लमसम इस तरीके से बनता है, ठीक है। ये एक एग्जाम्पल है, पासवर्ड ये नहीं है, ठीक है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं डेट ऑफ बर्थ की तरह, और इसी के साथ में आपको यहाँ पर मिल गया है जो आपका एट द रेट है, इसी के साथ में मोबाइल नंबर चार अंक पीछे के। तो इस तरीके से आप इसे ओपन कर सकते हैं पीडीएफ फाइल के लिए। video अगर आपको अच्छी लगी है वीडियोस को लाइक करें, चैनल पर रहें चैनल को सब्सक्राइब करें, और आपके मन में फिर भी इसी प्रकार कोई भी सवाल है तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट video.